आईपियल में बेंट स्टोक्स CSK को दे सकते हैं जटका क्या धोनी के उत्रादिकारी बनने का गमा देंगे मौका या फिर इंग्लैंड के सभी खिलाडी आईपियल छोड़ जाएंगे वापस इंडियन प्रेमियर लीग का 16 सीजन 31 मार्च से शिडू होने जा रहा है ऐसे में सभी दीनों के फैंस की धड़कने तेज हो गई हैं लेकिन इस बीट जो खबर आ रही है वो CSK के फैंस का दिल तोड़ सकती है चेनई सूपर केंग्स ने आउक्षन में इंग्लैंड के टेस्ट कप्तान बें स्टोक्स को 16.25 करोड रुपए खर्श करके खरीदा था इसके बाद कयास लगाय जाने लगे थे कि फ्रेंचाइजी महें सिंग धोनी का उत्राधिकारी स्टोक्स को बनाएगी लेकिन इस बीट जौका आने वाली ख़बर सामने आ रही है तो आएए जानते हैं इस रिपोर्ट में आखिर क्यों CSK के फैंस को लग सकता है जटका कब से कब तक खिला जाएगा IPL? दरसल इन दिनों इंग्लैंड और न्यूजिलैंड के बीच टेस्ट मैच की सिरीज चल रही है इस दौरान बन स्टोक्स को कप्तानी की जिम्मेदारी दी गई है इस दौरान जब IPL डेट्स के बारे में उनसे पूछा गया तो उन होने कहा कि वो एशेस की तयारी और आयलेंड के खिलाफ टेस्ट मैच के लिए IPL के बीच सीजन में इंग्लैंड लॉट जाएंगे हाली में भारती क्रिकेट कंट्रोल बोर्ड यानी BCCI ने आयपिल 2023 का शेडियूल जारी किया है टूनामेंट के 16 सीजन का फाइनल मैच 28 माई को खेला जाएगा इस बीच इंग्लैंड एक जून से लॉट्स क्रिकेट स्टेडियम में आयलेंड के खिलाफ एक टेस्ट मैच खेलेगा इसके बाद घरेलू टीम 16 जून से शिरू होने वाले एशेस टेस्ट सिरीज पर अपना ध्यान केंद्रित करेगी क्या बीच में ही आईपिल छोड़ देंगे बेंस्टोक्स जब बेंस्टोक्स से आईपिल की डेट्स को लेकर सवाल किया गया तो उन्होंने कहा हाँ मैं खेलूंगा मैं ये सुनिश्रित करना चाहूंगा कि आईलेंड के खिलाफ मैच की तयारी के लिए मैं खुद को पर्याप समय दे सकूँ इस ओल राउंडर ने कहा कि वो आईपिल में खेलने वाले इंग्लैंड की टेस्टीम के सदस्यों से भी राय लेंगे कि वो एशिस की तयारी के लिए क्या करना चाहते हैं आईपिल में कौन-कौन से खिलाडी खेल रहे हैं? यदि बेंस्टोक्स आईपिल के बीच में छोड़ कर जाते हैं तो CSK के लिए एक बड़ा जटका हो सकता है क्योंकि इस बात के चल्चा तेज थी कि CSK बेंस्टोक्स को MS धोनी का उत्रा धिकारी बना सकती है और उन्हें टीम की जिम्मेदारी सौप सकती है हाला कि अभी उम्मीद है कि ऐसा नहीं होगा यदि IPL के इस सीजन में इंगलैंड के खिलाडियों की बात करें तो जोरूट, मार्क वुट, जॉनी बेस्टो, लियाम लिविंग स्टोन, जोफरा आचर, सैम कुरिन और हैरी बुरुक खेल रहे हैं